हेलो एवरीवन, आज मैं डिस्कस करने वाली हूँ SSC GD दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार तेईस चौबीस जिसका एग्ज़ाम होने वाला है। एसएससी ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, किनका एग्ज़ाम होगा किनका एग्ज़ाम नहीं होगा। बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि कहाँ हम SSC GD आंसर की का वेट कर रहे थे, वहीं एसएससी ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। कुछ सेंटरों का एग्ज़ाम कराया जाएगा। नॉर्दर्न रीजन और सेंट्रल रीजन के वजह से SSC GD का एग्ज़ाम कैंसिल हुआ है। पूरे लगभग भारत में टोटल इक्यासी ऐसे सेंटर हैं। लगभग भारत में टोटल इक्यासी ऐसे सेंटर है जिसमें के जिसमें करीब करीब सोलह हज़ार एक सौ पचासी के आसपास स्टूडेंट हैं, जिनके एग्ज़ाम को एसएससी डिपार्टमेंट ने टेक्निकल कारण बताते हुए कैंसिल कर दिया है। री एग्ज़ाम वही दे पाएंगे जो पहले एग्ज़ाम दिए हैं, जो अब्सेंट थे वो एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। इस लिस्ट को आप लोग अच्छे से चेक कर लीजिएगा, क्योंकि 30 मार्च को आपका री एग्ज़ाम होगा। जिनका जिनका इस लिस्ट में नाम होगा, इस लिस्ट में सेंटर का नाम होगा, जिन लोगों को इस लिस्ट में सेंटर का नाम होगा उनको री एग्ज़ाम देना पड़ेगा। और एडमिट कार्ड भी आएगा तो सेंटर रीजन के थ्रू आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना पड़ेगा। एक बार इस वीडियो को अच्छे से देख लीजिएगा, सेंटर भी चेक कर लीजिएगा। आइए देखते हैं इस लिस्ट में आप लोग के सेंटर का नाम है या फिर नहीं है। कैसे चेक करना वो भी हम आपको बता देंगे। इस लिस्ट को ध्यानपूर्वक देखिए। ऊपर दिया है candidate of C T G D exam 2024 for examination. यहाँ पर सेंटर नेम दिया है, रीजन बताया है, सेंटर रीजन सिटी कानपुर दिया है, डेट भी दिया है, कि कितने शिफ्ट में हुआ है वो भी दिया है, कितने कैंडिडेट प्रेजेंट थे वो भी दिया है। इस तरह आप पूरे लिस्ट को चेक कर सकते हैं। जिनका इस लिस्ट में नाम होगा वो एग्ज़ाम देंगे। टोटल इक्यासी ऐसे सेंटर हैं जिनका एग्ज़ाम होगा और इसमें लगभग सोलह हज़ार एक सौ पचासी बच्चे हैं जिनका एग्ज़ाम होगा। अब आप फ़ोन में कैसे चेक करेंगे? सबसे पहले अपने फ़ोन का क्रोम ब्राउज़र खोलेंगे और सर्च करेंगे SSC GD re exam official notification. आपका देखिए यहाँ पर SSC GD constable 2023 re exam admit card का लिंक आ गया। ऐसे सरकारी रिजल्ट पे खुल के आ जाएगा। यहाँ से आप चेक कर सकते हैं आपका एग्ज़ाम कब होगा, एडमिट कार्ड कब आएगा, ये सारी चीज़ें यहाँ से आप देख सकते हैं। अगर आपको देखिए यहाँ पर दिया है ना तीस मार्च 2024 को आपका री एग्ज़ाम होगा।
लिस्ट आपको देखना होगा कि आपके सेंटर का नाम लिस्ट में है या नहीं, उसको भी आप इसको स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे और यहाँ download exam notice with centre list, यहाँ पर क्लिक करके लिस्ट आप देख सकते हैं।